हेलो साथियों, मैं Saurav Kumar Singh और शिक्षक बहाली के मुद्दे पर अप टू डेट आपको करा दें कि कल लगभग दिन भर हम लोग बैठे रहे और पिटीशन फाइल की तैयारी बिल्कुल चल रही है। टी आर ई वन में पूरक परिणाम जारी नहीं हो पाए, पूरे सीटों पर अभी तक मात्र तिरानवे हज़ार लोगों की ही नियुक्ति हुई है और कितने बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़ा का खेल चल रहा है आप समझ सकते हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के नाम पर जो चीज़ें हुई और उसके बाद लगातार हम लोगों ने स्पष्ट कहा कि BPSC TRE one में यानी प्रथम फ़ेज़ की बहाली में इतने बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़ा हुआ, सारी चीज़ों पर C TET fail, S T T fail और कई फर्जी डॉक्यूमेंट के आधार पर लोग नियुक्ति कर पा लिए। और अभी जब दोबारा जांच हो रही है तो किसी का सिग्नेचर मिलान नहीं हो रहा है, किसी का थंब इंप्रेशन नहीं मिल रहा है, तो किसी का आधार कार्ड मैच नहीं हो रहा है। और और हज़ारों शिक्षक अगर पूरे जिलों की सूची मांगे जाए तो नालंदा से लगभग तीन सौ से ज़्यादा शिक्षक फरार चल रहे हैं, पटना से डेढ़ सौ से ज़्यादा शिक्षक फरार हो गए हैं, किसी का थंब इंप्रेशन नहीं मिला वो फरार चल रहे हैं। तो सारे मामलों पर माननीय उच्च न्यायालय में हम लोगों की पिटीशन फाइल की तैयारी बिल्कुल हो चुकी है। आज से कल में सारी प्रक्रियाएं पूरी हो जाएगी। इसलिए आपको आश्वस्त करते हैं कि जितने भी लोग पिटिशनर बने हैं सबों के मन में एक सवाल है और जितने नए लोग बनेंगे सबों के मन में एक सवाल है कि माननीय उच्च न्यायालय से कहीं ना कहीं न्याय की गुहार हम लोग लगाएंगे और उम्मीद करते हैं कि माननीय उच्च न्यायालय का फैसला हम ही लोग के पक्ष में आएगा। साथियों, अब जो बात करेंगे आपको कि टी आर ई वन के बाद टी आर ई टू में क्या क्या हुआ और टी आर ई वन की जितने भी संभावनाएं हैं माननीय उच्च न्यायालय में जाने के बाद, पिटीशन फाइल होने के बाद उस मामले में हम लोगों को बोलने का कोई अधिकार नहीं रहता है, क्योंकि आप सबको पता है कि माननीय उच्च न्यायालय के संज्ञान के जाने के बाद और अगर सुनवाई शुरू हो जाती है तो उसके बाद हम लोग फैसले का इंतजार करेंगे। लेकिन इतना ज़रूर है कि टी आर ई वन से लेकर टी आर ई टू और जितनी भी शिक्षक बहाली हो रही है हो गई, सबों पर कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि बीपीएससी और शिक्षा विभाग की गलती का नतीजा है कि इतने बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़ा हुआ। अगर हम बात करेंगे भाषा की अर्हता को लेकर टी आर ई टू में, तो कई सैकड़ों अभ्यर्थी हैं जो जो लगभग प्रत्येक दिन कॉल करते हैं और मैसेज करते हैं कि भाषा की अर्हता के लिए बैठक बुलाई जाए। तो उम्मीद करते हैं, आप सभी से आग्रह करते हैं कि जो अभी ग्रीवांस सेल में है उसके सातवें नंबर कॉलम में जाकर अन्य का जो ऑप्शन है उसमें जाकर आप ये भाषा की अर्हता के लिए आप एप्लीकेशन लगाइए, बीपीएससी को बताइए कि भाषा की अर्हता की वजह से मेरा रिजल्ट नहीं हुआ, क्योंकि 25 मिनट 30 मिनट आपका समय समाप्त हो गया और खेल के बीच से कई नियम बदले गए। आप समझ सकते हैं कि जब परीक्षाएं शुरू हुई या परीक्षा शुरू होने के पहले एक दो दिन पहले नोटिस देना चाहिए था, परंतु आपकी गलती, आप अपने जो पाप हैं उसको आपने ढकने का प्रयास किया। निसंदेह शिक्षक अभ्यर्थियों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है और भुगत रहे हैं। भाषा की अर्हता जो है वन टू फाइव में सिर्फ रखी गई, अब बाद बाकी जो चीज़ों को हटा दी गई। तो क्या प्रथम फेज में शिक्षक बनने के लिए भाषा का जानकार होना जरूरी है? और सेकेंड फेज में यानी दूसरी पाल दूसरी जो एग्जामिनेशन हुई सेकेंड फेज की बहाली, उसमें जरूरी नहीं है। दोनों फेज में एक लाख बीस हज़ार लोगों की नियुक्ति प्रक्रिया चल रही थी साथियों।
तो सारे चीज़ों पर और बीपीएससी की तरफ से जो भी संज्ञान हो रहा है, ये आप समझ सकते हैं कि जो गलती हुई, आपने उर्दू के जगह पर अंग्रेजी के पेपर, अंग्रेजी की जगह पर हिंदी के पेपर, कई खामियां आप में आई। तो अपनी खामी को छिपाने के लिए, ढकने के लिए नौ नंबर जो अनिवार्य थी उसको भी आपने समाप्त कर दिया गया। जीरो नंबर यानी नील बटा सन्नाटा, कोई भी अगर आपको हिंदी का जानकारी नहीं है, अंग्रेजी का जानकारी नहीं है, कहने का मतलब कि भाषा का जानकारी आपको होना नहीं है। टी आर ई टू में टू में बीपीएससी के शिक्षक, बीपीएससी चेयरमैन ये अपना आश्वासन दिए। तो अब हम लोग डोमिसाइल सर्टिफिकेट पर बात कर रहे हैं, तो डोमिसाइल पर भी काफ़ी चीज़ें हैं। हम आश्वस्त करते हैं कि, कि जितने लोग डोमिसाइल पर अगर आपने फर्जी बनवाया है तो आज न कल आपको हम निकलवा के रहेंगे, क्योंकि जितने भी लोगों की सूची मेरे पास आ रही है और बीपीएससी चेयरमैन सर को भी संज्ञान लेना चाहिए कि जिला शिक्षा पदाधिकारी के स्तर पर, खासकर जिलाधिकारी के स्तर पर इस तरह की जांच होनी चाहिए कि किसी ने अगर डोमिसाइल सर्टिफिकेट Bihar का बनवाया है तो उसकी जांच अतिशीघ्र हो। डोमिसाइल के मामले में Bihar के सटे राज्यों से, खासकर सिवान, गोपालगंज, छपरा आदि राज्यों में डोमिसाइल सर्टिफिकेट, रोहतास, सासाराम या उधर उत्तर प्रदेश के जो सीटें हैं, तो मुझे लगता है कि जितनी भी चीज़ें हैं सब पर एक बार बक्सर, आड़ा, इन सब चीज़ों पर आपको बता दें कि काफ़ी चीज़ें हो रही है। तो हम लोग उम्मीद करते हैं कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट पर नींद खुलेगी Bihar सरकार की, बीपीएससी और शिक्षा विभाग इन सब चीज़ों पर जानकारी ले, संज्ञान ले। और और दूसरी महत्वपूर्ण बात कि दिव्यांगता के फर्जी सर्टिफिकेट, आप समझ सकते हैं कि कोई व्यक्ति लाचार है, हम मुझे याद होगा, आपको भी याद होगा, टी आर ई वन में जब कट ऑफ भी नहीं आया, कट ऑफ आने के बाद उनका रिजल्ट नहीं आया, कितना मार्क्स आया, क्या हुआ, कुछ नहीं। तो टी आर ई वन में दिव्यांग विद्यार्थियों के साथ, दिव्यांग जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनके साथ हम लोग बीपीएससी के पास भी गए थे और पुलिस बल पूर्वक द्वारा उनको हटाया गया था। अपनी मांग बिल्कुल उचित थी, लेकिन आप समझ सकते हैं कि जो मेरिट वाले हैं, जिन्होंने परीक्षाएं दी, पास की, मिनिमम कट ऑफ को पार कर लिया, उसके बाद भी उनको नौकरी नहीं लगी और फर्जी प्रमाण पत्र के आधार पर सैकड़ों लोग बहाल हो गए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि दिव्यांगता का सर्टिफिकेट भी फर्जीवाड़ तरीके से चल रहा है, टी आर ई वन में भी चला, टी आर ई टू में भी चल रहा है। तो इन सब बिंदुओं की जांच होनी चाहिए और तब मिलाकर अगर टी आर ई वन में भयंकर, मुझे लगता है कि घोटाला का इंतहा हो गया, भ्रष्टाचार का अंबार लग गया, कोई ऐसा चीज़ नहीं है, सीटेट फेल, एस टी, आप कोई ऐसा जिला बताइए जहां से सूची नहीं आई हो कि फर्जीवाड़ा हुआ है। अगर आप पकड़ के बाहर कर रहे हैं तो शिक्षक अभ्यर्थी का क्या गलती है, जो नए लोग हैं उनकी क्या गलती है, उनके जगह पर तो आप उनको करते। तो आपकी जो नियुक्ति प्रक्रिया थी, बीपीएससी को चाहिए कि डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन स्वयं करके और तब शिक्षा विभाग को भेजती। लेकिन ये जो गलती हुई, जो चूक हुई, इससे क्या हुआ कि ब्लंडर मिस्टेक आप कह सकते हैं कि आप बाहर भले ही कर दें लेकिन नए लोगों को तो आप ले नहीं सकते हैं उनके जगह पर जो जो सीटें खाली हुई। तो आप बता रहे हैं कि suplimentry नहीं आएगा तो वेटिंग लिस्ट आएगा, सीट को जोड़ कर हम बताएंगे। तो 25 अक्टूबर के ट्वीट के हवाले के बाद आपने क्या किया? कुछ नहीं किया।
तो टी आर ई टू के जितने भी विद्यार्थी हैं आपको हम बता दिए, सातवें नंबर कॉलम पर जाकर आप आवेदन करें भाषा की अर्हता के लिए। और दूसरी महत्वपूर्ण विषय, इसके लिए भी एक बैठक बुलाई जाएगी। अभी टी आर ई वन के कोर्ट केस यानी पूरक परिणाम के लिए कोर्ट केस की तैयारी चल रही है और भाषा की अर्हता के, के लिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट के लिए, दिव्यांगता प्रमाण पत्र के लिए, सबके लिए, क्योंकि जो फर्जीवाड़ा टी आर ई टू में भी हुआ है और पूरक परिणाम जारी हो, चौदह हज़ार सात सौ लोगों की सूची भेजी गई है शिक्षा विभाग से, अगर पूरक परिणाम उतने पद नहीं जारी होते हैं तो मुझे लगता है कि घोर विडंबना है। फिर पलटी मार, यानी जो पलटी बयान से पलटी पलटने की बात है वो फिर बीपीएससी चेयरमैन की तरफ से होगी। तो साथियों बिल्कुल टी आर ई वन और टी आर ई टू के जितने भी शिक्षक अभ्यर्थी हैं मेरी बातों को सुन रहे हैं, बिल्कुल सजग रहिए अपनी मजबूती से अपने कानून के लिए, और आप निश्चित रूप से कानून के साथ अपने अधिकार की लड़ाई को है आपको लड़ना है। हम लोग एकजुट रहेंगे और जब भी मीटिंग होगी आपको आना है मीटिंग में, निश्चित रूप से हम लड़ाई लड़ेंगे, शिक्षक अभ्यर्थियों के साथ हैं। जय हिंद, जय भारत।